कि हेलो फ्रेंद्स नए टॉपिट के लिए हम लोग तैयार हो गया है नए टॉपिक है गॉल लिए प्रेटस गउल ऑनेटेश के होता मॉल जीप्रेटस जैसे एक सेल और्रेल के इंदर कि किसी भी जो मैट्येयल सूर् means करना और डिस्पेश करने का काम होता है वो नेसेसरी पोजिशन पर जहां पर सेल को जरूरत माल लेगे सेल डेमज हो चुका है तो सेल को रिपेर करने के लिए जो मैटरियल का जरूरत उसको प्रभाइट करता है गॉल जेपर्टस तो हम लगाता है आए देखते हैं गॉल सांट्रिस्ट के द्वारा गॉल जेपर्टस का खोज हुआ था बैसिकली इट इस फ्लैट बैग लाग स्ट्रक्चर ये फ्लैट बैग लाग स्ट्रक्चर होता है चप्टा बैग के तरह होता है ये टीव के तरह होता है चप्टा टीव के तरह होता है इसका मेन फंक्शन वह प्रोटीन को और अधर मेटरियल को इसको मोडिफाई करता और इसको सही जगापर डिस पैश करता है जैसे कि हम लोग दोड़ते हैं यह हम लोग दोड़ते हैं यह हम लोग हम लोग जयादा कर रहे हैं तो जैसे लोग को जाहां पर इनरजी की जरूवता सबसे जगास सबदेने करता. कि अधरशुद जोन्यक्रीटर थी कुल दोड़ते हैं करता है बैर वाहिए तो पर्मेन अग्यों को सता है यह होता है जब फोल एंट फ्रक्राइब मेने पहले बता दिया जहां पर सब्सक्राइब ज़्रूरत होता है वही पर बाजी अप्रेटस इनर्जी को पहुंचाता है यह जों से लाजिजोंच पर दो क्योंकि इसे की मेंब्रेन बॉंड से लगनल होता है लाइजो और इसको इसलिए कहते हैं क्योंकि लाइजोजोम में डायस्टिव जूस होता है जो कि स कुआ लोरल इसेल खराब हो गया करता है अगर कोई अपने आपको बस्ट करता है और अपने अंदर का जितना बिए हैटाललेटेक एंजाइम है इत्कल मुझेय्ट करता है इसलिए इसको सुषाइड बैग करते हैं या ऐटम पोंब ना। जो कि मैंने पहले ही बता दिया है तो हम लोग फिगर में देख रहे हैं इसमें डियने है इनर मेंब्रेन है और्टर मेंब्रेन है तो यह अदर करता है और इसेंजाय्म से रिस्ट प्रसाइस होता है कि मैंट्स प्रेजोंटर्वर अपता हूँ इसमें रिफिजोंटर्व जल इसे को पावरहास ऑफुसेल के नाम से जानते हैं इस द वे लेयर क्ली स्टे pops जिस बस्टेट कले महां करेंग सब्सक्राइब जो हता है बाहरी लेयर था फैक terre tooling अनुट मैं फृल्ड काता है और इसी इनर फोल्डले लेयर के अंदर है मैंट्रिक्स लिकुट प्रजेंट होता है तो जैसा कि हम लोग ने बताये हैं । जैसा कि मैंने बताया अ कि इस नून एस पावर हाउस आप देसेल अब लेयर कवर स्ट्टर्चर गिंश लाज सर्फिस area which helpful in ATP synthesis जैसे कि सबसे पहले outer surfaces का porous होता है और inner surface folded होता है और इसी inner surface folded inner surface को हम लोग क्रिष्टी कहते हैं और इसी क्रिष्टी के अंदर DNA और matrix liquid होता है DNA और matrix liquid matrix liquid क्या करता है matrix liquid जो होता है वो रेस्पारेशन प्रोसेस को कंट्रोल करता है matrix एक रेस्पारेशन इस्पारेटिंग इंजैम बनता है जो कि mitochondria को रेस्पारेशन प्रोसेस में हेल्प करता है ATP stands for adenosine triphosphate ATP का full form adenosine triphosphate होता है जो कि एक energy का packet है एक energy का molecule है जो कि mitochondria बनाता है और हमारे शरीर में जो energy है जिसके थरू हम लोग पूरे लाइफ में काम करते हैं वो पूरे लाइफ में काम करने का एक ही पीशे का परपस हो है mitochondria, mitochondria is the power household इसके बना कुछ नहीं है हम लोगा शरीर बिना energy less है, mitochondria के बना ATP stores in the form of energy when body needs energy, use this ATP molecules ATP को mitochondria बनाता है और इसको body में store करता है और जब energy की जरूल होती है तो mitochondria energy का supply करता है in the form of ATP molecules it has own DNA and ribosome which can synthesis their own protein that's why mitochondria is also known as cell inside the cell इसमें DNA भी होता है, enzyme भी होता है और ribosome भी होता है इसे inspiration process भी होता है इसकी इसलिए ये खुद का protein खुद से बना सकता है इसलिए इसको cell के अंदर cell भी कहा जाता है इसलिए एक सेल के अंदर एक और चेल जैसा एक सेल और गनल प्रेजेंट है इसको हम लोग mitochondria कहता है इसलिए इसको in self inside the cell भी कहा जाता है और यही जैसा मैंने बता है कि इनर फॉल्डड मेंब्रेंट को हम लोग रिष्टी कहता है और इसके अंदर matrix liquid present होता है जो कि respiration process में help करता है matrix liquid में है enzyme produce होता है जो कि respiration process में help और इसको sell के तरह function करने में मदद करता है सो तू भी कंटिनुवड गायस और थैंक्स फर वाचिंग और ऐसे ही पढ़ते रही और मैं आपका पूरा स्लेवस बाइलोजी का कंपेट कराऊंगा नो डाउट और ठेक है अल दे बेस्ट कीप लर्निंग कीप वाचिंग थैंक यू थैंक यू